नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। भारतीय वायुसेना के सी सत्रह विमान ने नौसेना की एक नाव को आसमान से गहरे समुद्र में सुरक्षित उतार दिया। भारतीय वायुसेना ने एक अध्ययन के तहत ऐसा अभ्यास किया। यह अभ्यास देखकर दुश्मन भी कांप जाएगा। भारतीय वायुसेना, नेवी और थल सेना अगर एक मिलकर धावा बोल दे तो अच्छे अच्छे के छक्के छुड़ा देंगे। भारतीय वायुसेना ने संयुक्त अभ्यास का अपना एक वीडियो आधिकारिक एक्स पूर्व में ट्विटर पर जारी किया। कर्नाटक हाईकोर्ट ने मंगलवार को सोशल मीडिया के इस्तेमाल को लेकर अहम टिप्पणी की। कोर्ट ने कहा कि अगर शराब पीने के लिए निर्धारित कानून उम्र हो सकती है तो उसी तरह सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने के लिए भी उम्र सीमा तय की जा सकती है। जस्टिस जी नरेंद्र और न्यायमूर्ति विजय कुमार ए पाटिल की खंडपीठ ने 30 जून के एकल न्यायाधीश के आदेश को चुनौती देने वाली एक्स कॉर्प की अपील पर सुनवाई करते हुए टिप्पणी की। कच्चे तेल की कीमत लगभग एक साल में पहली बार 100 डॉलर प्रति बैरल की ओर बढ़ रही है, जिससे केंद्रीय बैंकरों के लिए नई मुसीबत पैदा हो गई है। द गार्जियन की रिपोर्ट के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बेंचमार्क ब्रेंट क्रूड मंगलवार को पंचानवे डॉलर प्रति बैरल से अधिक हो गया, जो नवंबर 2022 के बाद से सबसे अधिक है। द गार्जियन की रिपोर्ट के अनुसार ब्रेंट क्रूड की कीमत 2022 में 80 डॉलर प्रति बैरल से नीचे थी। पिछले फरवरी में रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण करने के बाद इसकी कीमत लगभग 130 डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच गई थी, जिससे मुद्रास्फीति में वृद्धि हुई। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 2021 एमिरेट्स टी दस लीग के दौरान भ्रष्ट गतिविधियों में शामिल होने के लिए आठ खिलाड़ियों, अधिकारियों और कुछ भारतीय टीम मालिकों पर विभिन्न आरोप लगाए हैं। दो भारतीय सह मालिक पराग संघवी और कृष्ण कुमार ये दोनों ये दोनों टीम पुणे डेविल्स के सह मालिक हैं और उस सत्र में इनके एक खिलाड़ी बांग्लादेश के पूर्व टेस्ट बल्लेबाज नासिर हुसैन पर भी लीग की भ्रष्टाचार रोधी संहिता के उल्लंघन के आरोप लगे हैं। भारत के एक्शन में आते ही कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो सफाई देने लगे हैं। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा भारत को उकसाना नहीं चाहता, बल्कि नई दिल्ली से अलगाववादी सिख नेता की हत्या को गंभीरता से लेने की गुजारिश कर रहा है। दरअसल ट्रूडो ने सोमवार को संसद में कहा कि हरदीप सिंह निज्जर की हत्या और भारत सरकार के एजेंट के बीच संभावित संबंध के पुख्ता आरोप है, इसलिए लेकर कनाडा की सुरक्षा एजेंसियां पूरी सक्रियता से जाँच कर रही है। ये आरोप लगाते हुए एक भारतीय अधिकारी को कनाडा की ओर से निष्कासित कर दिया गया। छत्तीसगढ़ के सूरजपुर पहुंचे असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा ने यहां के सीएम भूपेश बघेल और मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम कमलनाथ को एक चुनौती दी है। असम के सीएम ने इन दोनों नेताओं को कांग्रेस नेता राहुल गांधी और उनकी माता सोनिया गांधी को अयोध्या में राम मंदिर ले जाने को कहा है। उन्होंने कहा, मध्य प्रदेश में कमलनाथ और छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल कहते हैं कि हम भी हिंदू हैं। मैं उन्हें चुनौती देता हूं कि अगर वे हिंदू होते हैं तो एक बार के लिए अयोध्या के राम मंदिर में सोनिया गांधी और राहुल गांधी को लेकर जाए, एक बार लेकर जाओ। करीब 2000 सिविल सोसाइटी संगठनों और व्यक्तियों ने इस तथ्य की निंदा करते हुए एक बयान पर हस्ताक्षर किए हैं कि एशिया प्रशांत फोरम ने भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को दिल्ली में अपने अगले सम्मेलन की मेजबानी करने की अनुमति दी है। बावजूद इसके कि मानवाधिकार संगठनों के वैश्विक गठबंधन इसकी मान्यता स्थगित कर दी है। मई में कई रिपोर्टों में बताया गया था कि राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों के वैश्विक गठबंधन ने कर्मचारियों और नेतृत्व में विधिवता की कमी, नियुक्तियों में राजनीतिक हस्तक्षेप, मानवाधिकार उल्लंघनों की जाँच में पुलिस अधिकारियों की भागीदारी और अन्य कारणों का हवाला देते हुए एनएचआरसी की मान्यता स्थगित कर दी गई थी।
अडानी हिंडनबर्ग मामले में एक याचिकाकर्ता ने सुप्रीम कोर्ट से आग्रह किया है कि वह एक नई विशेषज्ञ समिति बनाए। उनका आरोप है कि मौजूदा समिति हितों के टकराव में शामिल है। इस साल मार्च की शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट ने अपने पूर्व न्यायाधीश जस्टिस ए एम सप्रे की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया था, जिसे यह देखना था कि क्या हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट में अडानी समूह द्वारा धोखाधड़ी और हेरफेर की ओर इशारा करने के बाद नियामक विफलता के कारण निवेशकों को पैसा गंवाना पड़ा था। मोहम्मद शमी को पत्नी हसीन जहां से विवाद मामले में कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। मोहम्मद शमी को अलीपुर कोर्ट में पेश होने के आदेश जारी किए गए थे। एशिया कप खेलकर लौटे शमी ने कोर्ट में पेश होकर जमानत की अर्जी दाखिल की, जिसे कोर्ट ने मंजूर करते हुए उन्हें world cup से पहले राहत दी है। शमी के साथ ही उनके भाई मोहम्मद हासिम की जमानत याचिका को भी कोर्ट ने मंजूर कर लिया है। एक रिपोर्ट के अनुसार मोहम्मद शमी और अपने भाई के संग वकील सलीम रहमान के साथ कोर्ट में पेश हुए थे। पाकिस्तान संघीय सरकार ने नियामकों सहित सभी सूचना प्रौद्योगिकी और वित्तीय संस्थानों को सलाह दी है कि वे भारतीय मूल की कृत्रिम बुद्धिमत्ता, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी उत्पाद के सहयोग, स्थापना और उपयोग से बचें, क्योंकि ये पाकिस्तान के महत्वपूर्ण सूचना बुनियादी ढांचे के लिए लगातार छुपा हुआ और कई गुना बड़ा खतरा पैदा कर सकते हैं। ये बात मीडिया रिपोर्टों में कही गई। जियो न्यूज की रिपोर्ट के अनुसार सरकार ने क्षेत्रीय नियामकों सहित संघीय और प्रांतीय मंत्रालयों के साथ साझा की गई साइबर सुरक्षा सलाह के जरिए संबंधित अधिकारियों को खतरे के बारे में सूचित किया। आंध्र प्रदेश पुलिस की सीआईडी ने फाइबर नेट घोटाले में तेदेपा अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू के खिलाफ प्रिजनर ट्रांजिट वारंट याचिका दायर की, जबकि वह इस समय कौशल विकास घोटाले के सिलसिले में न्यायिक हिरासत में है। सीआईडी ने मंगलवार को विजयवाड़ा एसीबी कोर्ट में याचिका दायर कर तीसरे भ्रष्टाचार मामले में नायडू की हिरासत की मांग की। जांच एजेंसी ने करोड़ रुपए के कौशल विकास घोटाले में गिरफ्तार और न्यायिक हिरासत में भेजे जाने के दो दिन बाद ग्यारह सितंबर को अमरावती इनर रिंग रोड मामले में नायडू के खिलाफ पीटी वारंट याचिका दायर की थी। श्रद्धालु बिना चीन के अब भारतीय क्षेत्र से ही पवित्र कैलाश पर्वत के दर्शन कर सकेंगे। इसके लिए उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में खोजे गए व्यू पॉइंट को तैयार किया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक इसका शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11-12 अक्टूबर को पिथौरागढ़ दौरे के समय करेंगे। साथ ही वह भारत चीन सीमा से कैलाश पर्वत के दर्शन करेंगे। मौसम साफ रहा तो पीएम ऊम पर्वत के भी दर्शन करेंगे। आईसीसी क्रिकेट world cup 2023 में ओस की बड़ी भूमिका होगी, क्योंकि अक्टूबर नवंबर के महीने में भारत के तमाम हिस्सों में रात का ओस पड़ती है, जिससे टॉस की भूमिका अहम हो जाती है। इसी से बचने के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आईसीसी ने कुछ बड़े कदम उठाए हैं। रिपोर्ट की माने तो world cup 2023 के लिए चुने गए सभी वेन्यू के पिच क्यूरेटरों को साफ निर्देश दिया गया है कि उनको पिच पर घास छोड़नी है, जिससे कि मैच में पेसर्स हमेशा बने रहें। इसके अलावा पिच क्यूरेटरों को यह भी कहा गया है कि बाउंड्री साइज ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए, इससे क्यू फैक्टर कम हो जाएगा और मैच रोमांचक होंगे और टॉस की भूमिका अहम नहीं होगी। हिंदुस्तान तिब्बत बॉर्डर को जोड़ने वाला नेशनल हाईवे पांच किन्नौर के निगुलसारी में फिर बंद हो गया। मंगलवार शाम के वक्त यहां पहाड़ी से बड़ी बड़ी चट्टानें गिर गई, जिससे समूचे किन्नौर जिले का एक बार फिर से देश दुनिया से संपर्क कट गया है। इस रोड को ग्यारह दिन बाद रहने के बाद शनिवार को ही चालू किया गया था। अब चार दिन बाद दोबारा से रोड बंद हो गया है। लोक निर्माण विभाग सड़क को बहाल करने में जुटा हुआ है, मगर पहाड़ी से बार बार गिर रहे पत्थर इसमें बाधा उत्पन्न कर रहे हैं।
भारतीय शेयर बाजार की बुधवार के सत्र में गिरावट के साथ शुरुआत हुई। बाजार के मुख्य सूचकांक लाल निशान के कारोबार में रहे। खबर लिखे जाने तक सेंसेक्स चार सौ उनचास दशमलव तीन सात अंक या शून्य दशमलव छह छह प्रतिशत गिरकर सड़सठ हजार एक सौ छिहत्तर दशमलव एक छह अंक और निफ्टी एक सौ सोलह दशमलव शून्य शून्य अंक या शून्य दशमलव पाँच आठ प्रतिशत गिरकर बीस हजार सत्रह दशमलव शून्य शून्य अंक पर कारोबार कर रहा था। सेंसेक्स पैक्स में H D F C bank, Bharti Airtel, Titan, Maruti Suzuki, Tech Mahindra, H U L, Nestle, S B I, I T C, Asian Paints, Wipro, J S W Steel top losers है, जबकि Power Grid, NTPC, M and M, Axis Bank, Tata Steel, L and T, Tata Motors, Bajaj Finance, T C S, Sun Pharma और कोटक महिंद्रा बैंक आदि टॉप गेनर्स हैं। संसद के विशेष सत्र के दौरान दूसरे दिन लोकसभा में पेश किए गए महिला आरक्षण बिल से इतर आरक्षण नीति को लेकर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने केंद्र की बीजेपी सरकार पर हमला बोला है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक सामाजिक न्याय सम्मेलन में मंगलवार को सीएम स्टालिन ने कहा कि केंद्र की बीजेपी सरकार आरक्षण नीति को ठीक से लागू नहीं कर रही। उन्होंने मांग की है कि राज्यों को आरक्षण का अनुपात तय करने की अनुमति मिलनी चाहिए। ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी अल्बानीज की पीएम मोदी के साथ बॉन्डिंग जग जाहिर है। इसकी एक बानगी तब देखने को मिली जब पीएम मोदी से जुड़े सवाल पर उन्होंने एक रिपोर्टर को डांट लगा दी। रिपोर्टर्स के मुताबिक मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनसे पूछा गया कि क्या उन्हें पीएम मोदी को बॉस कहने का अफसोस है। इसके जवाब में उन्होंने रिपोर्टर को डांट लगा दी। उन्होंने कहा कि सचमुच आपको थोड़ा आराम करना चाहिए। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने देश के आर्थिक संकट के लिए पूर्व जनरल और न्यायाधीशों को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि उनको देश दुनिया के सामने मदद की गुहार लगा रहे, जबकि भारत ने चांद पर पहुंचने के अलावा जी बीस शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। आज पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पैसे की भीख मांगने के लिए एक देश से दूसरे देश जा रहे हैं, जबकि भारत चांद पर पहुंच गया है और जी बीस की बैठक भी आयोजित की। भारत ने जो कमाल किया वो पाकिस्तान क्यों नहीं कर पाया, यहाँ इसके लिए कौन जिम्मेदार है? एक बार फिर विराट कोहली सुर्खियों में है, क्योंकि उनके एक वीडियो की वजह से केंद्र सरकार से लेकर हाई कोर्ट तक हिल चुका है। दरअसल स्टार स्पोर्ट्स ने एक वीडियो शेयर किया है जिसमें विराट कोहली खेल को प्रमोट करते दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो में स्टेडियम की खराब हालत के साथ भारत में बच्चों के लिए स्पोर्ट्स ग्राउंड की कमी पर चिंता जाहिर की गई है। वीडियो में कोहली बताते हैं कि देश में बच्चों के लिए खेलने की जगह की कमी है और यही कारण रहा कि उन्हें एक समय पर गली में खेलना पड़ता था। वीडियो सामने आते ही उत्तराखंड हाईकोर्ट हरकत में आई और इस मामले को देखते हुए उत्तराखंड सरकार और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। राजधानी दिल्ली में इन दिनों डेंगू संक्रमण के मामले बढ़ने की खबर है। अस्पतालों में मिल रही जानकारियों के मुताबिक पिछले एक महीने के भीतर दिल्ली एनसीआर के कई अस्पतालों में रोगियों की संख्या बढ़ी है। हालांकि डॉक्टर बताते हैं कि ज्यादातर लोग आसानी से ठीक होकर घर वापस लौट रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इन दिनों राज्य में वायरस के सबसे गंभीर स्ट्रेन के मामले रिपोर्ट किए जा रहे हैं, जिसके कारण खतरनाक लक्षणों के विकसित होने का जोखिम हो सकता है। नए संसद भवन में राज्यसभा में जीएसटी के बकाये के मुद्दे पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तीखी नोकझोंक देखने को मिली। राज्यसभा में नेता विपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राज्यसभा में केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि राज्यों को जीएसटी का पैसा नहीं दिया जा रहा। उनके इस आरोप पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की तरफ से तीखी प्रतिक्रिया देखने को मिली। वित्त मंत्री ने उनके इन आरोपों का खंडन करते हुए कहा कि नेता विपक्ष को ये आरोप सच्चाई से परे है।
भारत मंडपम में हुए जी बीस के आयोजन की देश ही नहीं, दुनिया भर में जमकर तारीफें हुई। देश के सबसे बड़े कन्वेंशन सेंटर में खूबसूरती देखने ही बनती है। जी बीस को लेकर इसे दुल्हन की तरह सजाया गया था। इस सबके बीच भारत मंडपम को देखरेख करने वाली कंपनी के कर्मचारियों ने मंगलवार को वेतन न दिए जाने का आरोप लगाते हुए प्रगति मैदान के बाहर प्रदर्शन किया। दरअसल भारत मंडपम में जी बीस के दौरान तैयारियाँ करने और देखरेख के लिए प्रिंसटन यूटिलिटीज नामक कंपनी ने करीब दो सौ पचास लोगों को काम पर रखा गया था। उनका आरोप है कि अब कंपनी उन्हें उनका वेतन नहीं दे रही। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की ओर से खालिस्तानी समर्थक निज्जर की हत्या को लेकर दिए गए बयान के बाद भारत और कनाडा में तल्खी का माहौल है। सोमवार को रॉ के पूर्व चीफ विक्रम सूद के बाद अब अखिल भारतीय आतंकवाद विरोधी मोर्चा के अध्यक्ष मनिंदर जीत सिंह बिट्टा की ओर से बयान सामने आया है। उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि कभी भी अलग खालिस्तान नहीं बनेगा। अगर कोई भारत को तोड़ने का एजेंडा चलाने की कोशिश करेगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि कनाडाई सरकार वोटों के लिए खालिस्तानियों को संरक्षण दे रही है। खालिस्तान नहीं बन सका और हम इसे कभी वास्तविकता नहीं बनने देंगे। पटना जिले के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में पिछले तीन महीने में पचपन से साठ फीसदी तक उपस्थिति पहुंच गई है। वहीं प्राथमिक और मध्य विद्यालय में तिरपन से सत्तावन फीसदी बच्चे स्कूल आने लगे हैं। पहले जिले के नौवीं से बारहवीं की कक्षाओं में पच्चीस से तीस फीसदी उपस्थित ही रहती थी। कक्षा एक से आठवीं तक बीस फीसदी बच्चे ही आते थे, लेकिन अब ज्यादातर स्कूलों में कक्षाएं भरी रहती हैं। कनाडा मसले पर कांग्रेस ने खुलकर मोदी सरकार का समर्थन किया है। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने एक्स पर कहा, कांग्रेस पार्टी का हमेशा से मानना रहा है कि आतंकवाद के खिलाफ हमारे देश की लड़ाई में किसी भी तरह का कोई समझौता नहीं होना चाहिए, विशेष रूप से तब जब आतंकवाद से भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को खतरा हो। हमारे देश के हितों और चिंताओं को हमेशा सर्वोपरि रखा जाना चाहिए। इस प्लेनेट पर जस्टिन ट्रूडो राजनेता के भेष में सबसे बड़े जो कर रहे हैं वह भारत के लिए किसी भी अन्य भारत विरोधी की तरह ही खतरनाक है। भारत को तुरंत नई दिल्ली में कनाडाई उच्चायोग से सुरक्षा कम करनी चाहिए। यूजीसी नेट परीक्षा दिसंबर 2023 में शामिल होने की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए एक खबर है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की यूजीसी नेट दिसंबर 2023 की परीक्षा तिथि घोषित कर दी गई है। एनटीए की ओर से जारी नोटिफिकेशन में बताया गया है कि यूजीसी नेट परीक्षा 6 दिसंबर से 22 दिसंबर 2023 तक होगी। इसके लिए एप्लीकेशन प्रोसेस जल्दी ही शुरू होगा, उसके बारे में जानकारी अलग से दी जाएगी। यूजीसी ने बताया कि अगले साल यानी 2024 के पहले सेशन की नेट परीक्षा 10 से इक्कीस जून के बीच होगी। देश में पहली बार एक साथ नौ वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन होगा। 24 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वर्चुअल रूप से इनको हरी झंडी दिखाकर रवाने की संभावना है। ये सभी ट्रेनें अलग अलग राज्यों और शहरों से चलेंगी। गोरखपुर लखनऊ वंदे भारत 7 जुलाई को लॉन्च हुई थी। करीब दो माह बाद एक साथ नौ वंदे भारत का उद्घाटन होगा। रेलवे मंत्रालय के अनुमान इन नौ वंदे भारत में नए स्वरूप वाली वंदे भारत ऑरेंज रंग की वंदे भारत भी शामिल है। कनाडा और भारत के बीच रिश्तों में आई तल्खी के बीच ओटावा में भारत के खिलाफ खालिस्तान समर्थित रैली होने की आशंका है। खालिस्तानियों ने 25 सितंबर को इस प्रदर्शन को भारतीय हाई कमीशन के सामने करने की योजना बनाई है। खुफिया एजेंसी के सूत्रों के मुताबिक कनाडा में रह रहे 20 से ज्यादा खालिस्तानी पाकिस्तान की आईएसआई के साथ मिलकर कनाडा से भारत के खिलाफ बड़ी साजिश रच रहे हैं। ऐसे में इस हिंसक प्रदर्शन को देखते हुए कनाडा में तैनात भारतीय डिप्लोमेट्स और भारतीय नागरिकों को खास तरह से सावधान रहने के लिए कहा गया है।
तेईस सितंबर को पीएम मोदी वाराणसी दौरे पर होंगे और इस दौरान तकरीबन 1000 करोड़ से अधिक परियोजनाओं का तोहफा बनारस वालों को फिर से मिलने जा रहा है और इसमें सबसे खास है वाराणसी का गंजारी में तकरीबन 325 करोड़ से अधिक रुपए में बनने वाला अंतर्राष्ट्रीय cricket stadium. PM Narendra Modi Varanasi के दौरे पर इसकी आधारशिला रखेंगे, लेकिन सबसे खास बात यह है कि इस स्टेडियम में काशी की संस्कृति और शिव की भी झलक देखने को मिलेगी। गंजारी में बनने जा रहा वाराणसी का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम काफी आकर्षक होगा। इस स्टेडियम को खासतौर पर शिव में बनाया जा रहा है। आईआरसीटीसी धार्मिक यात्रा के तहत ज्योतिर्लिंगों के दर्शन की इच्छा रखने वाले श्रद्धालुओं के लिए खास पैकेज लेकर आया है। आईआरसीटीसी के नौ रात और दस दिन के इस टूर पैकेज के तहत आपको सात ज्योतिर्लिंग का दर्शन का मौका मिलेगा। आईआरसीटीसी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर ट्वीट कर इस टूर पैकेज के बारे में जानकारी दी है। इस टूर पैकेज में भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन के जरिए भक्तों को यात्रा का मौका मिलेगा। इसके साथ ही अन्य टूर पैकेजों की तरह ही इसमें भी आईआरसीटीसी के यात्रियों को यात्रा, नाश्ता, दोपहर और रात का शाकाहारी भोजन और एसी नॉन एसी बसों के जरिए स्थानीय क्षेत्रों में घुमाया जाएगा। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था, जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया। उनके नाम है अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, रविशंकर, धनंजय कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, महिला आरक्षण पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।